नमस्कार, जय माता दी। मैं आपका पंडित वी के शास्त्री हमारे यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत स्वागत करता हूं। तो मैं आज आपके लिए कुछ ऐसा वीडियो लेकर आया हूं, एक ऐसा अचूक टोटका जिससे आप किसी भी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं सिर्फ 10 सेकंड के अंदर। इस टोटके के लिए आपको क्या चाहिए, जिस व्यक्ति को आप अपने वश में करना चाहते हैं उसका फ़ोटो, मान लीजिए ये उस व्यक्ति का फ़ोटो और ये आपका फ़ोटो, ये दो फ़ोटो आपके पास होना चाहिए, आपका और उसका, और ये लाल कलर का पेन। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि तो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे होगा ये vashikaran. इसके लिए पहले आपको उस व्यक्ति का फ़ोटो ले लेना है जिस व्यक्ति को आप अपने वश में करना चाहते हो। ये मान लीजिए उस व्यक्ति का फ़ोटो है, ये उस व्यक्ति का फ़ोटो है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हो। उस व्यक्ति के फ़ोटो के नीचे आपको अपना नाम लिखना है। आप अपना नाम लिखना है उस व्यक्ति के फ़ोटो के अंदर नीचे। उसके बाद ये आपका फ़ोटो है, जैसे ये आपका फ़ोटो हो गया। आपकी फ़ोटो के नीचे उसका नाम लिखना है जिसको आप अपने वश में लाना चाहते हो। तो इतना सब कुछ होने के बाद आपको क्या करना है कि जो भी इस फ़ोटो के पीछे जिस व्यक्ति को आप अपने वश में करना चाहते हो, ये उसका फ़ोटो है और उसके नीचे आपका नाम है, और उसके उसकी फ़ोटो के पीछे आपको जो चाहते हो आप, मतलब कि आपको vashikaran उसको अपने वश में करना है, क्या करना चाहते हो, तो आप उसको जो भी आप पीछे लिख दीजिए इस तरह से। यहाँ पे आप लिख दीजिए जिस व्यक्ति को आप अपने वश में करना चाहते हो, किस लिए करना चाहते हो, क्यों करना चाहते हो। तो यहाँ पर लिखने के बाद आपको ये दो, दोनों की दोनों तस्वीरें, पहले ऊपर अपना फ़ोटो और अंदर वो उस व्यक्ति का जिसको अपने वश में करना, जिसके आप पीछे आपने लिखा है, ऐसे इस तरह फोल्ड कर लेना है। उसके बाद आप ये मंत्र ध्यान से सुनिए।
ओम ह्रीं स्वाहा। ये मंत्र को आपको 111 बार इस मंत्र का जाप करना है। आपको अपने हाथ की जो लेफ्ट, आपका जो लेफ्ट हैंड है उसके अंदर इसको टाइट बंद कर लेना है और आपको इस मंत्र का एक सौ इक्यावन बार इस मंत्र का जाप करना है। ओम ह्रीं स्वाहा। इसको एक सौ इक्यावन बार जाप होने के बाद आपको क्या करना है, इस तस्वीर को बाहर निकाल कर रात को सोते समय आप अपने तकिए या जहाँ पर भी आप सो, आप अपने तकिए के नीचे इसको रख लेना है पूरी रात। और सुबह होने के बाद आपको इसको अपने जेब में या किसी भी वॉलेट या पर्स वगैरह में आपको इसे रख लेना है। उसके बाद आपको इसका रिज़ल्ट मिलने लगेगा। धीरे धीरे वो व्यक्ति आपकी हर बात सुनने लगेगा, आपको सामने से बुलाने लगेगा और आप जो उन्हें कहोगे वो आपकी हर बात मानने लगेगा। तो दोस्तों, मैं आज आपके लिए ये वीडियो लेके आया था, तो आपको ये कृपया समझ आ गई होगी। अगर किसी को ये समझ ना आए तो आप हमें कॉल कर लीजिए और हम आपको अधिक से अधिक जानकारी देंगे। जय माता दी।